नमस्कार दोस्तों, जय माता भद्रकाली, जय माम दुर्गा। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों, सावधान, अर्थ का अनर्थ होने वाला है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जो बात बताने वाले हैं उसे आप बिल्कुल दिल थाम कर सुना, क्योंकि दोस्तों आने वाले अगले 24 घंटे में आपके जीवन में बहुत भयानक घटना होने जा रही है। अब तो दोस्तों आपका दुश्मन इतना गिर चुका है कि वह आपकी जान के पीछे पड़ गया है। हे भगवान, हमने तो कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि हमारे अपने ही हमारे साथ ऐसा करेंगे। लेकिन दोस्तों, आप चिंता की कोई बात नहीं है। आने वाले अगले दिन 24 घंटे में दुश्मन चाहे कितना ही जोर लगा ले, लेकिन वह आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी बात बताने वाले हैं जिसे सुनते ही आप खुशी से नाचने गाने लगोगे। दोस्तों, सर्वप्रथम वीडियो की शुरुआत करने से पहले माता रानी के सच्चे भक्त अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दें। उसी के साथ सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय मां दुर्गा, जय मां भवानी जरूर लिखें। मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि सौ काम छोड़कर भोजन करना चाहिए, हजार काम छोड़कर स्नान करना चाहिए और लाख काम छोड़कर दान करना चाहिए और करोड़ों काम छोड़कर भगवान का स्मरण करना चाहिए। मित्रों, हमारे गुरुजी ने बात बहुत छोटी की है, लेकिन इस बात का महत्व बहुत बड़ा निकलता है। तो अपने जीवन में मित्रों, गुरुजी के इस विचार को अमल जरूर कीजिएगा। तो आइए बात करते हैं, आने वाला यह समय कोई साधारण नहीं रहेंगे। मित्रों, आपको बता देते हैं कि समय की शुरुआत तो बहुत शुभ रहेगी, लेकिन समय का अंत आपको थोड़ा सा तकलीफ दे सकता है। मित्रों, कुछ ऐसी बातें घर परिवार में घटेगी जिसकी वजह से पारिवारिक जीवन थोड़ा सा अस्त व्यस्त हो सकता है। साथ ही आप सभी को बता देते हैं कि मेहनत बहुत अधिक रहेगी, क्योंकि बिना मेहनत के अगर आप सोच रहे हैं कि सब कुछ आपको मिल जाएगा तो अपनी इस सोच को मित्रों तुरंत दूर करें। व्यवस्था के बावजूद घर परिवार तथा सगे संबंधियों के लिए भी आप आसानी से समय निकाल लेंगे और युवाओं को अपने किसी प्लान को क्रियान्वित करने के लिए अनुभवी लोगों का मार्गदर्शन आपको मिलता रहेगा। मित्रों, ज्यादा आत्मकेंद्रित हो जाना परिवारजनों की नाराजगी का कारण भी बन सकता है। मित्रों, इसलिए हर गतिविधि में अपना योगदान देना जरूरी है। मेहनत करते रहें और उचित परिणाम का इंतजार करें। मानसिक सुख शांति के लिए किसी एकांत अथवा धार्मिक स्थल पर जरूर कुछ समय व्यतीत करें। मित्रों, आपका मन थोड़ा सा दुखी रहेगा। कुछ छोटी मोटी बातें मित्रों आपको अंदर ही अंदर बहुत खाए जा रही हैं। व्यवसाय में कार्य थोड़े विलंब के पश्चात ही संबंध संपन्न होंगे। अपनी एकाग्रता बनाए रखें और इस समय किसी भी नए कार्य को शुरू करने से आपको बचना होगा, क्योंकि इस वजह से भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है।
नौकरी के सिलसिले में यात्रा का प्रोग्राम बन सकता है और पारिवारिक माहौल में मित्रों आपको घुलना मिलना होगा। पारिवारिक मामलों में अपनी उपस्थिति रखने से घर में सुकून भरा माहौल रहेगा और युवा वर्ग ध्यान रखें कि अपने लव पार्टनर का भी सम्मान करना बहुत जरूरी है। साथ ही मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि तनावजनक स्थितियों पर ज्यादा ध्यान न दें। दे अपना मनोबल और मानसिक स्थिति सकारात्मक बनाए रखने के लिए मेडिटेशन पर भी आपको मित्रों ध्यान देना है, समय देना है। भविष्य से संबंधित चिंता होने से आपका व्यवहार अपनों के प्रति थोड़ा सा कठोर हो सकता है, तो स्वभाव में आ रहे बदलाव का असर अन्य रिश्तों पर न हो, इस बात का ध्यान रखें। और पैसों से संबंधित चिंता आपको हो सकती है। स्वभाव के जिन पहलुओं को सुधारने की जरूरत है उन्हें सुधारें, वरना खुद की वजह से समस्याएं बढ़ सकती हैं और काम से जुड़े मौकों का सही तरीके से उपयोग करें। मित्रों, पार्टनर पर किसी भी प्रकार का दबाव न बनने दें और एसिडिटी की वजह से पेट दर्द की समस्या हो सकती है। नौकरी में सफलता के योग बन रहे हैं। इस समय अपने काम को पूरी मेहनत, ईमानदारी और लगन के साथ करें। ये बात आपको ध्यान रखनी है और अपने सिद्धांतों से बिल्कुल भी समझौता आपको नहीं करना है। आपको मित्रों की ओर सिद्धांतवादी रहना है और घर में छोटी छोटी बातों को लेकर तनाव हो सकता है। अपने महत्वपूर्ण कागज सुरक्षित रखें, क्योंकि अगर एक छोटा सा कागज भी इधर से उधर हुआ तो आपकी दिक्कतें मित्रों बढ़ सकती हैं। वहीं आप सभी को बता देते हैं कि पेशेवर क्षेत्र में आपकी कार्य कुशलता से आपको सफलता मिलेगी। परिवार में आपका मान सम्मान बढ़ेगा और आपका स्वास्थ्य भी मित्रों बहुत ज्यादा उत्तम रहेगा। भाई बहनों के सहयोग से आप हर कार्य को मूर्त रूप दे पाएंगे। तो आइए मित्रों, अब कुछ छोटे से चमत्कारी उपाय जान लेते हैं। यह उपाय आपके जीवन का मित्रों हर एक दुख दूर कर देगा। यदि कोई जातक खुद का व्यापार करता है, यदि व्यापार में मंदी आ गई है या नौकरी में परेशानी आ रही है, तो बहुत ही सरल सा उपाय शनिवार के दिन जरूर करें। किसी कांच की शीशी में सरसों का तेल भरकर उस शीशी का ढक्कन बंद करके उसे किसी बहती नदी में प्रवाहित कर दे। गुरुजी कहते हैं कि आशा और विश्वास कभी गलत नहीं होते हैं। यहां हम पर निर्भरता करते हैं कि हमने आशा किससे की ओर विश्व कि इस पर किया। मित्र, जिंदगी में हमेशा आशा और विश्वास किसी सच्चे और सरल व्यक्ति पर ही रखना, क्योंकि यदि आप किसी दिमाग वाले व्यक्ति पर आस्था और विश्वास रखेंगे तो आपको धोखे के अलावा कुछ भी प्राप्त नहीं होगा और इसके पीछे और इसके लिए आप स्वयं जिम्मेदार रहेंगे। तो गुरुजी का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखेगा और गुरुजी के इस ज्ञान को आज ही से अमल में जरूर लाइएगा। तो चलिए मित्रों, काम से संबंधित टारगेट पूरा होता हुआ नजर आ रहा है।
इस वजह से जीवन में खुशियाँ आएँगी, सफलता प्राप्त होगी, आर्थिक आवक बढ़ेगी और आपके द्वारा किसी निर्णय की वजह से परिस्थिति में अचानक से बड़ा बदलाव नजर आ सकता है। आपने नोएडा लिया था जिसमें परिवर्तन आपको नजर आया। अब मित्रों, किसी खास व्यक्ति के लिए आपकी भावनाएँ क्या हैं, यह समय आपके लिए कठिन होगा। आप जब तक सामने वाले की भावनाओं को समझेंगे तब तक मित्रों आपको सामने की व्यक्ति की बातें और आपको ध्यान रखना है कि इन बातों को किस हद तक महत्व है। इस बात को समझना आपके लिए बहुत जरूरी होगा, क्योंकि कभी-कभी आप ऐसी बातों को जरूरत से ज्यादा महत्व देते हैं जो आप जीवन के लिए जरूरी ही नहीं। फिर वही बातें आपको आगे चलकर, इसलिए आपको इस बात का अंदाजा होना चाहिए कि कौन सी बातें जरूरी है और कौन सी बातें फिजूल को प्रशंसा प्राप्त होगी। लेकिन आर्थिक फायदा मिलने वक्त लग सकता है, क्योंकि आर्थिक फायदा मिलेगा तो आपको अच्छी आवक प्राप्त होगी। और रिलेशनशिप से संबंधित बातों की चिंता अभी के समय में बिल्कुल ना करें। चिंता चिता समान होती है। रिलेशनशिप अगर बनना होगा तो बनेंगे का या बदलते वातावरण की वजह से इम्यूनिटी कम होती हुई नजर आएगी और परिवार के लोगों के साथ वक्त बिताने की कोशिश करें। मित्रों, आप अपनी ही बातों में अधिक उलझे हुए नजर आ रहे हैं। इस कारण परिवार के लोगों की जिम्मेदारियों को समझना आपको मुश्किल रहेगा। आप अपने ही जीवन मुझे हैं, इसे मैं आप दूसरों पर क्या ध्यान दे पाएंगे। अपनी योजनाओं को समय रहते सुलझा लें। मित्रों, और आप भूल गए हैं कि आपका कोई परिवार भी है। आप अपने परिवार पर भी ध्यान दें। परिवार के बच्चों और युवा वर्ग के लिए आपके द्वारा दी हुई महत्वपूर्ण मदद साबित हो सकती है, क्योंकि परिवार का पूरा सहयोग आपको मिलता में एक एक दूसरे के लिए जो भावनात्मक स्वरूप से दूरियाँ महसूस हो रही है, इन दूरियों को जानने की कोशिश करें और उसे दूर करने के लिए बच्चों की बातों को समझने की कोशिश करनी होगी। और अभी के समय में प्राप्त हो रहे कार्यों की वजह से आपको आर्थिक फायदा अवश्य ही मिलेगा। मित्रों, जो अभी के समय में आपको कार्य प्राप्त हो रहे हैं, यह कार्य कोई मामूली नहीं है। हालाँकि यह कार्य छोटे-छोटे हैं, लेकिन आगे चलकर इन्हीं छोटे-छोटे कार्यों को आप बड़े रूप में अंजाम दे पाएंगे। साथ में काम से जुड़े लोगों के साथ संबंध गहरे बनाने के लिए भी यह अवसर उपयुक्त होगा और वैवाहिक जीवन सुख शांति बनाए रखने के लिए पार्टनर को प्रयत्न बढ़ाने होंगे। एक तरफा कभी कुछ भी नहीं होता है। यह रिश्ता दोनों तरफ से निभाया जाए तो रिश्ता मजबूत होता है। इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। सर्दी खांसी के तकलीफ बढ़ती हुई नजर आ रही है और मित्रों, पारिवारिक प्रॉपर्टी से संबंधित लिए गए निर्णय की वजह से कुछ लोग नाराजगी झेलनी पड़ सकती हैं। अब इससे में कौन से लोग आपसे नाराज हैं? आपके परिवार के ही कई लोग आपसे नाराज रहेंगे तो कि आपका निर्णय थोड़ा सा गलत साबित हो सकता है।
पारिवारिक प्रॉपर्टी से संबंधित निर्णय घर के बड़े बुजुर्ग लें और तो ही अच्छा रहेगा। समस्या सुलझा लेते समय के लिए प्रैक्टिकल या भावनात्मक रूप से देखने से असंतुलन बन सकता है। मित्रों, नजरिया दोनों ही जरूरी है। भावनात्मक रूप से भी और प्रैक्टिकल रूप से ही अपनी राय देते समय अन्य लोगों की भावनाओं को ध्यान में रखें कि सामने वाला व्यक्ति क्या चाहता है, वह क्या सोच रखता है। विदेश में रहने वालों को काम की वजह से यात्रा करने का मौका प्राप्त हो सकता है और पार्टनर को एक दूसरे के स्वभाव के नए पहलू पता चलेंगे। बीपी से संबंधित समय, एकता और तनाव और चिड़चिड़ापन की वजह से आपको थोड़ी सी शारीरिक समस्या हो सकती है। इसी के साथ मित्रों, आप इस बात का ध्यान रखिए, जिन बातों पर आपका नियंत्रण नहीं है, जिन बातों को आप अपने पक्ष में नहीं कर पाते हैं, जिन बातों को आप समझ नहीं पाते हैं, इसी बातों की चिंता करना फिलहाल छोड़ दें, क्योंकि अब बेकार की बातों पर ज्यादा नियंत्रण रखकर खुद का नुकसान कर रहे हैं। भविष्य से संबंधित बातों को सुधारने के लिए वर्तमान में प्रयत्न करना आपके लिए जरूरी होगा। हर बार किसी निर्णय लेने से पहले अन्य लोगों पर बन रही निर्भरता आपको कमजोर कर सकती है। मित्रों, आप निर्णय लेते हैं, आपकी निर्णय क्षमता अच्छी है माना, लेकिन आप दूसरों की राय को भी जानें, दूसरों की मन में क्या चल रहा है, इस बात पर भी ध्यान दें। पैसे कमाने के लिए एक से अधिक श्रोताओं को प्राप्त हो सकते हैं। पार्टनर अपनी की भाव के अनुसार आप किस सातवीं बार रखेंगे जिसकी वजह से उन्हें समझ पाना कठिन लगेगा। और मित्रों, एलर्जी से संबंधित तकलीफ आपको हो सकती है। अभी की परिस्थिति में केवल व्यक्तिगत बातों पर ध्यान रखना आपके लिए जरूरी है। जब तक आर्थिक रूप से आप खुद को मजबूत नहीं बनाते, तब तक कई सारे निर्णय ले पाना संभव नहीं है। भावनात्मक रूप से होने वाली तकलीफ सीमित विचार की वजह से है। इस बात का आपको एहसास होगा और काम की जगह प्राप्त हो रहे मौके आप अपने लापरवाही की वजह से एक हो सकते हैं। अब मित्रों, ऐसे में आपको ध्यान रखना है, जो भी वजह ऐड और जिन अजहर के कारण आप मित्रों लापरवाही कर रहे हैं, उनको पहचानें। आपको बता दें कि हर एक परिणाम का विचार करते हुए आपके द्वारा जो योजनाएं बनाई जाएंगी, लोगों से खुद को दूर रखकर आप अपनी अपने पर काम करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन अपने अकेलेपन को ना बढ़ने दें। जिन लोगों के साथ वक्त बिताकर आपको प्रेरित महसूस होता है, ऐसे लोगों के साथ जुड़े रहें। जिस काम को प्राप्त करने की इच्छा कई दिनों से है, वह पूरी होती हुई नजर आएगी और रिलेशनशिप से संबंधित बुझाने पड़ सकती है। इसी के साथ मित्रों, पार्टनर और रिलेशनशिप का केवल एक, मैंने इस बात को समझने की कोशिश करें।
सब्सक्राइब नहीं होता है मित्रों, जीवन में सफल होने के लिए भी बहुत जरूरी चीज, और अपना कार्य जब तक आप अपने करने की इजाजत न करें, कार्य की इज्जत नहीं करेगा तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि जो व्यक्ति धोखा खाने और दुख मिलने के बाद भी गलत रास्ता पर नहीं जाता और ईमानदारी से अपना कर्म करता रहता है, ऐसा इंसान भगवान को सबसे प्रिय है। अंत में ऐसे व्यक्ति की जीत निश्चित होती है। अर्थात मित्रों, यहां पर गुरु जी के नारे हैं कि चाहे जीवन में आपको कितने धोखे मिले हों, चाहे लोगों ने आपके साथ कितना गलत किया हो, लेकिन मित्रों हमेशा इस बात का ध्यान अवश्य रखें कि भगवान के घर देर है, अंधेर नहीं, जीत आपकी ही होगी यदि आपने अपना कर्म सच्चे और ईमानदार के साथ किया होगा। तो मित्रों, यह ज्ञान अपने जीवन में जरूर कीजिए। तो चलिए अब बात करते हैं अपने आसपास की ऊर्जा को सकारात्मक तरीके से आपके आसपास का वातावरण के प्रति बढ़िया रहेगा। और आपको ध्यान रखना है मित्रों कि फिजूल की बातों से अपना ध्यान हटाकर केवल अपने ही काम पर ध्यान दें। खोट की अपेक्षाओं का बोझ आपको महसूस होने लगेगा, इसलिए आपको सलाह दी जाती है कि ज्यादा अपेक्षा ना रखें। अपनी अपेक्षाओं को पूरा करने की इच्छा सकती है, लेकिन जो विचार अपने मन में है उनकी वजह से आप खुद के लिए रुकावट बनते हुए नजर आ रहे हैं। तो मित्रों, अन्य लोगों की नजरों में अपने व्यक्तित्व को सुधारने की कोशिश करें, अपने व्यक्तित्व पर ध्यान दें, क्योंकि ऐसा करना आपके लिए बहुत जरूरी होगा। कैरियर से संबंधित बातों का तनाव आपको महसूस होगा, लेकिन काम को छोटे हिस्से में बांटकर करें, क्योंकि कभी-कभी होता यह है कि आपके ऊपर एकदम से भरे कार्य का बोझ बन जाता है। इसलिए आपको सलाह दी जाती कि अपने कार्य को छोटे-छोटे हिस्सों में बांटकर उन्हें पूर्ण करने का प्रयास करें और कैरियर से संबंधित बातों का तनाव महसूस होगा, लेकिन काम को छोटे हिस्से में यदि आप बात करें तो पूरा होगा। और लव रिलेशनशिप में आ रही रुकावट की वजह से आपका संयम टूटता हुआ नजर आएगा। मित्रों, आपको संयम बरतना ही है, क्योंकि संबंधों को यदि आप जोड़कर रखना चाहते हैं तो अपने आसपास की नकारात्मक ऊर्जा का फायदा उठाते हुए आप लक्ष्य की ओर बढ़ने की कोशिश करें। योगियों के लोगों के साथ जुड़े रहने की वजह से परिस्थिति को देखने का नजरिया बदलता हुआ दिखाई देगा। जैसे लोगों के साथ आप उठेंगे बैठेंगे, वैसी ही आपकी संगति होगी और आप में वैसा ही परिवर्तन आएगा। मित्रों, मित्रों के साथ मुलाकात से आपको प्रेरणा मिलेगी। आपको आगे बढ़ने के लिए कई मार्ग तो होंगे, क्योंकि जब आप उनको साथ डेट कर विचार विमर्श करेंगे तो आपको आगे के रास्ते स्पष्ट नजर आएंगे। खुद के काम पर ध्यान दें। लोगों की बातों पर आपको जरा सा भी गौर करना नहीं है। जो आपके अपने चाहने वाले हैं, जो आपका अच्छा सोचते हैं, केवल उन पर ध्यान दें। युवाओं को अपने करियर संबंधी जिम्मेदारियां समझ आने की वजह से उनके बर्ताव में बदलाव आ सकता है।
युवा लोग अपनी जिम्मेदारियां और स्वयं को अच्छे से समझिए। पार्टनर की जरूरतों को समझने की कोशिश आपके द्वारा की जाएगी और त्वचा से संबंधित विकार आपको तकलीफ दे सकते हैं। मित्रों, वर्तमान और भविष्य में संतुलन नजर आने लगेगा। इस कारण अपने परिस्थिति और निर्णय का अवलोकन किया जा सकता है। आप निर्णय पर डटे रहने की कोशिश करें। स्वयं के निर्णय को पहचानें, स्वयं पर ध्यान दें। आपकी भावनात्मक कमजोरी दूर करने की कोशिश करें। है जो आपकी कमजोरी है, जहां पर आप मित्रों हर बार मात खा जाते हैं। आप यूज कमजोरी को पकड़ लें और उसे दूर करने की कोशिश करें। मित्रों, वरना कार्य क्षमता कम हो सकती है, आपके साथ धोखा हो सकता है या पीछे रह सकते हैं, क्योंकि जब तक मनुष्य अपने स्वयं की कमजोरी को नहीं पहचानेगा, आगे नहीं बढ़ पाएगा। कैरियर से संबंधित निर्णय लेते समय अहंकार को महत्व न दें, क्योंकि मित्रों, अहंकार ही व्यक्ति को डुबो देता है। अहंकार ही मनुष्य के विनाश का कारण होता है। कैरियर से संबंधित सकारात्मकता बनी रहेगी। फिर भी किस दिशा में काम करना है, यह समझने में वक्त लग सकता है और पुराने विचार और डर का प्रभाव दूर होने लगेगा। भूतकाल में जो विचार, जो घटनाएं आपको घेरे हुए थे, जिन घटनाओं और जिन विचारों से आप डर रहे थे, वह दूर होंगे। इस परिस्थिति में आ रहे परिवर्तन की वजह से खुद को प्राथमिकता के साथ आप देख पाएंगे। ई मित्र, जीवन में परिवर्तन बहुत जरूरी होता है और सकारात्मक है, तो यह और भी अच्छी बात है। जिन बातों को आपने अभी तक नजरअंदाज किया है, उनकी वजह से बातों को समझना मुश्किल हो सकता है। करियर से संबंधित योजना को अमल में लाने का वक्त है। उन लोगों से प्राप्त हुई मदद का सही फायदा आप उठाएं। मित्रों, पार्टनर के साथ बंधी हुई बातचीत की वजह से आपको अकेलापन महसूस होगा। यदि पार्टनर से आपके लगाव अच्छे तेज संबंध गिरे थे, दोनों एक दूसरे को समझते थे, तो मित्रों यकीन मानिए कि ऐसे रिश्ते कहीं नहीं जाते हैं। पार्टनर आपके पास पूर्ण यह लौट कर आएगा और आप दोनों एक दूसरे को माफ करने में सफल भी हो पाएंगे। लेकिन अगर बात करें आपके स्वास्थ्य की, तो सिर दर्द में भारीपन महसूस हो सकता है और पेट से संबंधित बीमारियां हू भर सकती हैं। इसलिए सेहत के प्रति थोड़ा सा ध्यान दें। किसी भी प्रकार की राय देने से पहले परिस्थितियों को ठीक से समझने की कोशिश करें। आप केवल परिस्थितियों को ऊपर से देख रहे हैं। मित्रों, यह गलत है। आप परिस्थिति की जड़ तक जाइए, अच्छे से समझे। उसके बाद अपनी भावनाओं को प्रकट करना सीखें। आपके व्यवहार की वजह से अन्य लोग आपके स्वभाव का गलत फायदा उठाने की कोशिश कर सकते हैं। मित्रों, आपको ज्यादा सप्तम और सफल देख लोग आपका फायदा उठा लेंगे। आप थोड़े से सीधी भी हैं, इस बात का भी फायदा उठाएंगे। काम से संबंधित योजना को आगे बढ़ाने के लिए महत्वपूर्ण व्यक्ति का साथ प्राप्त हो रहा है। फिर भी काम से संबंधित जानकारी कम होने की वजह से काम की गति कम रहेगी। मित्रों, आपको बता दें, जानकारी के अभाव में ही इंसान गलती करता है। जानकारी के अभाव व्यक्ति गलती करता है, इसलिए जानकारी होना बहुत जरूरी है। अपने भावनाओं को ठीक से समझने की कोशिश करें। मन में उत्पन्न हो रहा उधर जब तक कम नहीं होता तब तक रिलेशनशिप सुधरेगा नहीं, इस बात का ध्यान रख लीजिएगा। मित्रों, डर को मन से हमेशा के लिए हटा दें। शुगर से संबंधित समस्या बढ़ सकती है। खान पान पर भी ध्यान देना होगा और काम से संबंधित टारगेट पूरा होता हुआ नजर आ रहा है। इस वजह से खुद के ऊपर विश्वास बढ़ेगा और समाधि प्राप्त होगा। परिवार के जिन लोगों के साथ दूरियां महसूस कर रहे हैं उनके साथ बातचीत सुधरती हुई नजर आ रही है।